तो भाई आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार, लाजवाब, टेस्टी और Healthy Steamed Salad, जो कि बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। इस बात का अंदाज़ा तो आप यहाँ पर सब्जियों को देख करके लगा ही सकते हैं, है ना। और रेसिपी इतनी सिंपल है ना कि आप देख करके हैरान रह जाएंगे, क्योंकि कुछ ही मिनटों में हम बना करके कर लेंगे इसे तैयार। और टेस्टी इतनी कि सभी लोग जो फैमिली के हैं ना, चाहे बच्चे हों, बड़े हों या बूढ़े, मांग मांग कर खाएंगे।
नमस्कार, आप सभी का कान्ता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है।
तो अभी सबसे पहले हम ब्रोकली को कर रहे हैं यहाँ पर कट, और फिर हम इसे गुनगुने पानी में या फिर गर्म पानी में अच्छे से धो लेंगे। और इसके साथ साथ ही हम क्या करेंगे, सारी सब्जियों को भी अच्छे से धोने के बाद, छिलने के बाद कर लेंगे कट। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैं इन्हें थोड़े बड़े-बड़े पीसेस में कर रही हूँ कट, वो इसलिए ताकि इजीली हम फोर्क यानी कांटे की हेल्प से इन्हें खा सकें। भाई तभी तो मज़ा आएगा ना, सैलड बना रहे हैं हम। और ये है चुकंदर, जिन्हें कि मैं काट रही हूँ बहुत ही पतले पतले पीसेस में। तो यहाँ पर सभी सब्जियों को यानी चारों सब्जियों को हमने अच्छे से धो धा करके कर लिया कट। और अब हम करेंगे आगे की तैयारी। और अब हम यहाँ पर पैन में ले रहे हैं ऑलिव ऑयल, लगभग आधी करछी। अगर आपके पास ये ना हो तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मल रिफाइंड ऑयल जो आपके पास हो, जो आप खाना पसंद करते हैं वो ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ऑलिव ऑयल है तो आप उसी में इस सैलड को कुक कीजिए, क्योंकि बहुत ही हेल्दी ऑयल होता है भाई ये। और इसे यहाँ पर ज़्यादा तेल को गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अब हम क्या करेंगे, जैसे ऑलिव ऑयल हमने पैन में डाला, उसके बाद सारी की सारी सब्जियां भी कर लेंगे ऐड। और इन सब्जियों को ऐड करने के बाद हम टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा छिड़क लेंगे यहाँ पर नमक, जो कि मैं ले रही हूँ लगभग वन फोर्थ स्पून। और इस नमक को सभी सब्जियों के साथ अच्छे से कर लेंगे भाई मिक्स। और मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को कर देंगे एकदम लो, क्योंकि हमें फ्लेम का ध्यान रखना है भाई, इन सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना, बस हल्का सा हमें स्टीम में पकाना है, जो कि भाप बनती है। तो लो फ्लेम में हम ढक करके इसे नेक्स्ट चार से पाँच मिनट के लिए, अ, कुक होने देंगे, ताकि भाप बने और वो भाप में कुक हो जाए। बहुत ज़्यादा ओवर कुक करने की हमें ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो तकरीबन पाँच मिनट हो चुके हैं और देखिए कितनी फर्स्ट क्लास भाप बन रही है और ये ऑलमोस्ट यहाँ पर कुक हो चुकी है। वैसे भी हमें क्रंची टेस्ट में ही सैलड खाना चाहिए। तो अब मैं यहाँ पर छिड़क रही हूँ थोड़े से मसाले, जिनमें कि मैंने फिर से लिया है थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा यह सब्जी मसाला और थोड़ा सा ही मैं डाल रही हूँ यहाँ पर धनिया पाउडर। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। और ये है भाई विनेगर, और मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच इस विनेगर को, और साथ में मैं ऐड करूँगी तीन चम्मच ही डार्क सोया सॉस। इन चीज़ों से क्या होता है ना, दोनों को ऐड करने से जो लुक होता है और टेस्ट होता है बिल्कुल ऐसा आ जाता है जैसे मार्केट स्टाइल वाला। तो बच्चे बड़े शौक से खाते हैं। और ये है भाई इमली की चटनी। इससे ना केवल टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा बल्कि ये और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी, क्योंकि इमली बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। और दूसरा, मिठास के लिए मैंने इसमें ऐड किया गुड़।
इससे क्या होगा कि जो सैलड है ना, ये खट्टा मीठा नमकीन और स्पाइसी सा बनेगा तो बहुत ही मज़ेदार लगता है। मैं अक्सर बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच भर करके इमली की चटनी भी डाल ली है। इनकेस आपके पास अगर इमली की चटनी ना हो तो आप इमली का पानी ऐड कर लीजिएगा और टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा गुड़ भी ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है। तो भाई मैं अक्सर बनाती हूँ तो मेरे बच्चे तो बहुत ही शौक से खाते हैं। और ये है लगभग ढाई चम्मच टोमेटो सॉस, और टोमेटो सॉस तो अक्सर हर किसी के घर में होती ही है ना। तो इमली की चटनी की मिठास और खटास बिल्कुल अलग होती है। इसी तरह से जो टमाटर होता है, जो टोमेटो सॉस होता है, इसकी भी जो खटास और मिठास होती है वो अलग होती है। तो अगर आप डालेंगे तो बहुत ही लाजवाब बनेगी। और इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद हम फिर से फ्लेम को कर देंगे लो, और इस लो फ्लेम में अब हम इसे कुक होने देंगे सिर्फ दो मिनट, इससे ज़्यादा नहीं, वरना न्यूट्रिशंस वैल्यू हो जाएगी कम। और अब हो चुके हैं यहाँ पर ठीक दो मिनट लो फ्लेम में इस सैलड को कुक होते हुए। तो हम गैस को कर लेंगे बंद और अपनी गर्मा गर्म मज़ेदार हेल्दी और टेस्टी Steamed Salad को करेंगे सर्व। और सच मानिए खाने में ये इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है ना कि मेरे बच्चे जो कि सब्जी खाने में आनाकानी करते हैं, स्पेशली इस Steamed Salad को रोज़ मांगते हैं शाम के टाइम। तो मेरा रूटीन है शाम के टाइम में रोज़ उन्हें सात बजे के आसपास ये वाली Steamed Salad बना करके देना। भाई इतनी हेल्दी है तो बनाते तो रहना चाहिए ना, और जब बच्चे शौक से खा रहे हों तो भला क्यों ना बनाएं। और मैं ये रिकमेंड कर रही हूँ कि आप भी इस हेल्दी और टेस्टी सैलड को बना करके ज़रूर खाइए। तो चलिए जी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
तो आज का ये मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर मेरे इस चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।